आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में आज हम रोल आफ फिनेंस मैनेजर देखेंगे पहले तो आप कन्फ्यूज नहीं करना बिट्विन फिनेंस और अकाउंट्स एक ही कंपनी में एक फिनेंस मैनेजर और एक अकाउंट्स मैनेजर हो सकता है फिनेंस बड़ा कंसेप्ट है अकाउंट्स छोटा कंसेप्ट है अकाउंट्स वाला रिपोर्ट करता है फिनेंस मैनेजर को सो फिनेंस मैनेजर के अंडर अकाउंट्स मैनेजर आएगा सो एक finance department है मैं आपको एक structure के तुरू बताता हूँ यहाँ पर director के बज़ाए finance manager भी हो सकते है सो finance manager ठीक है का role क्या है वो finance department को head करता है जिसको हम functional area बोलेंगे जैसे production, purchase यह सब functional area है जैसे finance एक functional area है उसका head कोन है? Finance manager accounts क्या होगा? उसके under आएगा तो पहला, finance manager का सबसे important काम है financial forecasting अब यह financial forecasting की सिदाप से होगा? नया धंदा है तो start-up के लिए कितना पैसा लगेगा forecasting मतलब अंदाजा लगाना भविश्य में या नजदिक के भविश्य में आपको कितना पैसा लगेगा या company चल रही है तो अगले मेंने कितना पैसा लगेगा और कहां से आएगा कम आएगा तो लोन का वंदोबस करना है के नहीं दूसरा planning and preparation of financial reports नौ जब board of directors की meeting होती है साल में चार बार होनी चाहिए तो board of directors क्या बोलेंगे कि हमको जैसे reliance ने metro को खरीदा साड़े चार हजार करोड में तो जब directors of Reliance Industries Limited मुकेश अममानी और जो group है डू यू एगरी वो लोग finance manager को बोलेंगे एक report दे कि कितना cash अपने पास है ठीक है क्या-क्या liabilities है क्या-क्या assets है क्या हम दुसरे company को खरीद सकते हैं के नहीं so financial reports में दिन का कितना बिका है या कितना cash in hand है कितना liability है कितना assets है ठीक है कितना stock है कितने orders है ये सब reports बांगा जा सकता है balance sheet, profit and loss account, fund flow की ये साल कहां से पैसा आया कहां पे गया ये सब finance manager को तैयर करना पड़ता है अफकोर्स उसके पास employee होंगे लेकिन ये finance manager submit करेगा management को, that is directors को raising of funds अभी आपको start-up के लिए 10 लग चाहिए company के पास 6 लाग मौज़ोद है तो 6 लाग क्या हो गया owned capital हो गया या share capital हो गया बचा कितना 4 लाग ये 4 लाग को borrowed capital बोलेंगे अब owned capital जो share capital है वो बनेगा equity share, preference share इससे borrowed capital में company को decide करना है debenture, bonds, term loans public deposits किस प्रकार से loan को raise करना है तो raising of funds financial forecasting के बाद इसलिए आया कि 10 लाग आपका forecasting है फिर खुदका 6 लाग है owned capital 4 लाग borrowed है ये सोर से कहां से पैसा आया फिर वो पैसा आपके पास 10 लाग आया तो वो कहां पे लगाएंगे लगाएंगे दो जगा 10 लाग में से 8 लाग लगाएंगे machinery में fixed asset और 2 लाग में आपको machinery का maintenance electricity, rent, labor जो overheads आएंगे, factory overheads आएंगे उस पे जैसे कि आपको 1 लाग चाहिए ठीक है आपने iPhone का mobile लिया 80,000 रुपय का अपने 1 लाग पपा ने आपको दे दिया 80,000 आपने allocate किया actually इसको inflow बोलेंगे इसको outflow बोलेंगे या application बोलेंगे तो आपने 80,000 का iPhone लिया उसमें 45,000 का charger ले लिया फिर उसका recharge और friends को तो party देना पड़ेगा so जब पैसा आता है that is called source जब वो उसका इस्तमाल जहां करते हैं उसको बोलते है application जहां से आता है वो दो प्रकारे जो कि आपका यहां पे owned और borrowed खुद का और करजा लिया है जिसे कार लेनी है आपको 10 लक की 6 लक खुद का 4 लक का करजा यह आपने बंदोबस कर लिया that is raising अब वो पैसा आपने लगाया कार में 10 लक में से 9 लक की कार और फिर आपको पेट्रोल और ड्राइवर और maintenance एक्सेसरी लगेगा ना तो वो हुआ आपका allocation of funds so main finance manager का काम है inflow और outflow of funds जो आ रहा है पैसा जो जा रहा है इसका manage करना इस management को financial management बोलते है manage कोन करता है finance manager वो उसका रोने इसके अलावा उसको reports भी तो बनाना पड़ता है जो आप directors को देंगे तो मैं आपको एक आसान तरीका बोलता हूँ कैसे याद रखना है पहले कितना पैसा कहां से आएगा owned और borrowed कहां जाएगा fixed assets और working capital working capital मतलब day to day कर्चा और फिर report तायर करके management को देना मतलब directors को देना ऐसे रखो के तो आपको instantly points learn हो जाएगे तो आपको ये video पसन है तो like करना friends के साथ share करना चैनल को जरूर से subscribe करना ताकि आपको regular video updates मिल सके दूसरे videos भी इस chapter और subject के हैं तो आप ढूंड लेना आपको मिल जाएगा नहीं मिल रहा है तो आपको कोई particular video चीए तो मेरे comment section में डाल देना मैं आपको वीडियो provide करना मैं आपको thanks बोलता हूँ All the best